मेरे साथ कुछ गार्जियन थे, मैंने घुसते ही पूछा भाई ये CLC कैसी है, क्या है। चाहे उस वहाँ गाड़े वाले से पूछ लो, कहीं से पूछ लो, वो कहते हैं SIKAR में अगर एडमिशन कराना तो CLC कराओ।
पर आपने कहा कि हम शिक्षा के साथ संस्कार भी देते हैं, तो ये तो बहुत बड़ा सौभाग्य। फिर सोना और सुहागा जब दोनों मिल जाते हैं तो निश्चित रूप से उसकी आभा, उसकी चमक है, वो चारों ओर फैलेगी।
अब मैं चाहूँगा रमेश जी आए, अपनी बात रखें। रमेश जी प्लीज।
जय श्री कृष्णा।
फाउंडर
पहले तो आप सबका स्वागत, आपने इतनी दूर आकर के हमें ये मौका दिया कि हम आपका मान सम्मान यहाँ कर सकें, आपके दर्शन कर सकें। ये हमारे स्कूल के विद्यार्थी और गांव के गणमान्य लोग आपसे रूबरू हो पाए, तो मैं आपका और सभी पधारे हुए सज्जनों को स्वागत करता हूँ। अब बात आए कि CLC ही क्यों चुना हमने। देखो ऐसा है कि मैं जब गया था सबसे पहले नवरत्न जी मुझसे मुझे लेके गए थे आज से करीब आठ नौ साल पहले CLC. मैं वहाँ गया था, देखा कुछ अच्छा लगा, लेकिन मेरे पहले से एक चोट हो रखी थी। मैं जब बीकानेर की किसी कोचिंग में किसी अपनी स्कूल के लगभग दस बच्चों को प्रवेश करवाने गया, मैंने वहाँ जाके बात की, सब कुछ किया, लेकिन उन दस बच्चों में से कोई भी बच्चा सफल नहीं हो पाया। तो मेरा मन वहाँ से ऊब चुका था। मैंने कहा अपने को कहीं किसी भी कोचिंग से बात नहीं करनी चाहिए, क्या पता कोचिंग की कमी है, इतनी मेरी उस समय समझ नहीं थी, या तो कोचिंग की कमी है, बच्चों की कमी है, गार्जियन की कमी है, ये मैं समझ नहीं पा रहा था। तो मैंने इस कभी किसी में इंटरफेयर नहीं किया। जो बच्चा जहाँ पढ़ना चाहे, जो पूछे, उसे एकदम स्पष्ट राय नहीं दे के गोलमोल सी बात कर देता, सीधी सी बात है, ताकि वो मैं बचा रहूँ, बस बात ये थी।
आपके सर नहीं आए,
उसके बाद नवरत्न जी मुझे SIKAR लेके गए, उस समय भी मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा। उसके बाद जब ये मनोज वहाँ पढ़ने लगा, दो साल से मेरा संबंध, मैं जयपुर जाता आता था तो मनोज से मिलता, मनोज के गार्जियन कहते, मनोज भी कहता कि सर मेरे घर से तो कोई नहीं आता, आप ही आते हो, आप आया करो। मैंने कहा ठीक है मैं आऊँगा। तो मैं मनोज से मिला तो मुझे कुछ ऐसा लगा हुआ, मैं हर दिन ये नोट करता कि बच्चे कहाँ घूम रहे हैं, बालिकाएं कहाँ घूम रही है, सब स्टाफ क्या कर रहा है, खाना कैसा है, इसकी मैं हमेशा वॉच करता रहता। करते करते मुझे विश्वास हुआ, मैंने कहा, फिर मैंने कहा जब तक इसका सिलेक्शन नहीं होगा, जैसी दूसरी कोचिंग वैसी मैं CLC है। लेकिन जब मैं इस बार दस से बारह बार पंद्रह बार गया तो मैंने देखा कि वहाँ बालिकाओं के लिए बहुत अच्छी सुरक्षा है, कोई समस्या नहीं है वहाँ बालिकाओं के लिए। तीन बालिकाओं को मैं छोड़ के आया हूँ, दो चार पांच बालिकाएं अभी यहाँ से एडमिशन लेगी भी आई हुई हैं। तो वहाँ ऐसा बहुत अच्छा वातावरण था, मुझे विश्वास हुआ। मेरे यहाँ से अभी करीब पंद्रह बच्चे पढ़ रहे हैं, मेरा खुद का भतीजा पढ़ रहा है और बच्चे अच्छे हैं। अभी आप अभी लगभग एक डेढ़ महीना हुआ है, पाँच सौ प्लस उनके नंबर आ रहे हैं। यही स्थिति मुझे मनोज की थी। मैं मनोज से बात जब करता था तो यही पाँच सौ, सवा पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ ये नंबर रहते थे शुरुआत में, और वही नंबर उनके हैं। तो मैं तो ये मान रहा हूँ कि उन बच्चों का भी ज़रूर वो उन कामयाब होंगे और ज़रूर उनका सिलेक्शन हो जाएगा। अभी जब मैं गया था तो जब SIKAR में घुसा, इस बार भी गया तो मैं ऐसा नहीं था कि मैं गया, मेरे साथ कुछ गार्जियन थे, मैंने घुसते ही पूछा भाई ये CLC कैसी है, क्या है, चाहे उस वहाँ गाड़े वाले से पूछ लो, कहीं से पूछ लो, वो कहते हैं SIKAR में अगर एडमिशन कराना तो CLC कराओ।
क्या बात है भाई, बहुत बड़ी बात।
मैंने बहुत ट्राई की, मैंने SIKAR के चारों तरफ घूमा साहब, मैं उदयपुर वाटी रोड वहाँ सब जगह गया, लेकिन मैंने जहाँ भी पूछा उन्होंने यहाँ कहा भाई साहब SIKAR आए हो तो CLC में ही भेजो। ये मेरा मुझे तब मुझे विश्वास हुआ, तब मैंने इन बच्चों को कहा। और जब भी हम जाते हैं मान से, सम्मान से, बात रखने से हमेशा हाजिर मिलते हैं, कोई कमी नहीं छोड़ते। जय CLC.
निश्चित रूप से रमेश जी, इस साल जितने उत्साह मैंने देखा CLC के लिए, शायद अपने इस विद्या के लिए के लिए भी उन्होंने इतना उत्साह उनमें मैंने नहीं देखा। और अब मैं समझ पा रहा हूं कि क्यों इतना उत्साह था। मनोज जैसे हमारे जो विद्यार्थी हैं वो तो एक कारण है ही, पर निश्चित रूप से आपकी संस्था में उन्होंने स्वयं जाकर के जो देखा और जो अनुभव किया, उसी के बदौलत शायद उनमें इतना उत्साह है। और आपने भी बता दिया, बिल्कुल स्पष्टवादी हैं आप, ये भी आपकी एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आज के ज़माने में चारों तरफ लूटने खसोटने वाले बहुत ज़्यादा बैठे हैं, इसलिए किस पर विश्वास करें किस पर विश्वास न करें, ये एक बहुत बड़ी समस्या है, और विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्र में। तो इस समस्या को भी रमेश जी ने बखूबी चारों तरफ से ठोक बजा करके देखा कि निश्चित रूप से CLC ऐसी संस्था है जो हमारे ग्रामीण बच्चों को, जिन बच्चों को हम यहाँ तराशते हैं, उनको इस तरह से नगीने में फिट करेंगे कि वो अंगूठी चारों तरफ प्रकाशित हो जाएगी। तो ये निश्चित रूप से आपका और हमारा दोनों का सौभाग्य है। रमेश जी ने आपको क्या बताया या क्या नहीं बताया, मैं अपना सौभाग्य मानता हूँ कि मैं इस विद्यालय से जुड़ा। कई लोग कहते हैं कि विलेश्वर में आप गए तो विलेश्वर की उन्नति हुई, मैंने कहा नहीं, मेरी उन्नति हुई है विलेश्वर के कारण। मैंने यहाँ करके, मैंने इकतालीस साल तक राजकीय सेवा में बिताए, मैंने जितना वहाँ अनुभव नहीं लिया, जितना ज्ञान वहाँ प्राप्त नहीं किया, उससे ज़्यादा मैंने यहाँ आकर के सीखा, इस विद्यालय में आकर के सीखा। कुछ ऐसे संस्कार जो जन्मजात थे, उन संस्कारों से भी मुझे यहाँ आकर के छुटकारा मिला। तो मेरे लिए ये बहुत बड़े सौभाग्य की बात है कि मैं इस संस्था से जुड़ा। और अब चूंकि ये संस्था आपके कोचिंग सेंटर से जुड़ी है, तो निश्चित रूप से हम भी जुड़ गए हैं, तो ये भी हमारा बहुत बड़ा सौभाग्य है। आपने एक बहुत बड़ी बात कही कि ग्रामीण क्षेत्र में जो बच्चे हैं उनके लिए वास्तव में यहाँ गुदड़ी के लाल हैं, छिपे हुए हैं, उनको पहचानने वाले, उनको माहौल देने वाले लोग नहीं मिलते। और निश्चित रूप से इस क्षेत्र के अंदर, और आपने भी बताया कि ये यहीं का नहीं बल्कि ग्रामीण क्षेत्र का, राजस्थान का एक दस टॉप टेन में एक विद्यालय है।
हाँ बिल्कुल, मैं साहब पूरे घुमक्कड़ प्राणी हूँ, सारे घुमा हुआ हूँ मैं।
मैं मैं भी एज ए गवर्नमेंट सर्वेंट पूरे राजस्थान में मैंने विद्यालयों का निरीक्षण किया है, देखे हैं, हॉस्टल देखे हैं। तो ये मैं सौभाग्य मानता हूँ। मैं अपने राशि सर के कई साथियों से कहता हूँ कि अपने तो घर बैठे बैठी भैंसे पचासों पड़ गयो, अपना सौभाग्य है कि अपने यहाँ ऐसी संस्था खुली है। राशि सर के बच्चे आज बहुत कुछ बन रहे हैं, डॉक्टर बन रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। और इससे भी बड़ी बात ये है कि आप कह रहे हो हम संस्कार दे रहे हैं। अब बाबा रामदेव ने एक बात कही थी डॉक्टर समाज के लिए, और उससे कुछ पीड़ा भी हुई, हमें भी हुई, आपको भी हुई होगी, क्योंकि आप सीधे इनसे जुड़े हुए हैं तो हुई होगी।
हाँ हाँ।
तो निश्चित रूप से कहीं न कहीं ऐसा कारण है कि हम शिक्षा तो देते हैं पर संस्कार नहीं दे पाते। पर आपने कहा कि हम शिक्षा के साथ संस्कार भी देते हैं, तो ये तो बहुत बड़ा सौभाग्य। फिर सोना और सुहागा जब दोनों मिल जाते हैं तो निश्चित रूप से उसकी आभा, उसकी चमक है, वो चारों ओर फैलेगी। तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह करके इतना ही कहूँगा कि आप सबके लिए मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसी तरह से आप आगे बढ़ते रहें, ताकि हमारे ग्रामीण क्षेत्र के जो बच्चे हैं जिनको माहौल नहीं मिल पाता, क्योंकि वो शहरों में एडजस्ट ही नहीं हो पाते। शहरी लोग अपने स्वभाव से बात करते हैं, ग्रामीण व्यक्ति जो होता है, ग्रामीण परिवेश में जो पला बड़ा होता है, वो हमारी समस्याओं को समझता है, हमारे मन को समझता है। उसने मनोविज्ञान नहीं पढ़ा है, फिर भी वो हमारे मन को समझता है, हमारे गार्जियन की मनोदशा को समझता है, और आपने समझा है। और इसके लिए भी आपने बहुत अच्छी बात बताई कि रमेश जी, यदि आप ऐसा कोई गुदड़ी का लाल देखें जो पैसे के अभाव में आगे नहीं बढ़ रहा है, तो ये आपकी बहुत बड़ी सोच है आपके गार्जियंस की। उनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, प्रणाम करता हूँ कि आपने ऐसे संस्कार दिए हैं।